प्रवाइब नमस्कार में कमलेश महावार आपका हार्दिक फागत करता हूँ आज हम गणेश भगवान की आरती प्ले करना सीखेंगे अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राब ने किया तो प्लीज जरू सब्सक्राब कर लें तो चलिए शुरूआत करते हैं गणेश प्ली या कीबोर्ड या प्यानो चीखना सुरू किया है तो ये बहुत अच्छी आरती है जिसको सीखकर आप अपने कॉन्पिटेंस को बढ़ा सकते हैं तो चलिए शुरूआत करते हैं पहली लाइने जे गणेश जे गणेश जे गणेश दीवा तो देखें एक शब्द को देखते हों हम सीखेंगे, धीरी-धीरी सीखेंगे जे गणेश, जे गणेश फिर जे गणेश दीवा, वो बाद में बताईएं तो देखिए फेले, जे गणेश, जे गणेश तो देखिए, जे गणेश पहले जे गणेश जे यहाँ पर आगे सासे फिर देखिए जे गणीश फिले जे सा से फिर गणीश आएगा सारीरी जे फिर गणीश दुबार देखिए जे गणीश सारीरी उसके बात में जे गणीश चार बार आयेगा मैं फिर फिर गणीश जे गणीश इसमें आप अंगुठिय का इस्केमाल कीजिए दोबारा देखिए दोनों को जे गणीश जे गणीश एक बार लास्ट बार जे गनिश, जे गनिश, फिर अगली लाइने जे गनिश देवा जे गनिश, जे गनिश, जे गव से आएगा, जे फिर गनिश, गनिश, दुबार देखिए इसमें जो वा शब्द आ रहा है वो थोड़ा सा ज्यादा दिर के लिए आ रहा है इसलिए आपको दो बार प्रेश करना है ये आप अगर चाहें तो इसको प्रेश करके रख सकते हैं वा में या फिर आप देवा देवा इस तरह से आपकी एक लाइन कंप्लेट होती है दोबार देख दीची पूरी लाइन को जे गनेश जे गनेश जे गनेश देवा अगली लाइन देखिए दूसरी लाइन माता जाकी पारवति पिता महा देवा माता जाकी एक एक शब्दों को पकड़के चलेंगे तो आपको जल्दी सीखने में आगा माता जाकी यहां से नी से नी से शुरुआ तो जाकी नी साने मंदर सब्दक का नी है यह माता जाकी नी साने माता तो नी नी यहां से नी माता पिर जाकी साने नी साने पिर पिर आगे देखिए दो रोगो एक साथ में माता जांकी पारवती सोरी माता जांकी पारवती माता जांकी पारवती फिर पिर आगे पिता महादीवा कैसे है पिता में यह वाली आप फिंगर यूज करेंगे पिता महादीवा जांकी पिता में तीन बर्स आएगा पिता महादीवा फूरी लान को एक पर दुबार है मता जांकी पारवती पिता महादीवा ठीक है इस तरह से आपका इस्ताई कंप्रेट होता है फिर उसके बाद में अंतरा में आएगा आपका एक दंत दयावंत चार भुजाधारी है ना इस लाइन को शेकिंगे हम देखिए कैसे कैसे साग मागर एक में आएगा साग साग फिर मागर एक दंत एक दंत साग मागर एक दंत साग मागर में हो क्या है एक दंत फिर दयावंत दयावंत में यहां पारे मिडल फिंगर से दयावंत यह पाया पाप से पाप पाप चार बर पाएगा पाप पाप एक दंत दयावंत एक दंत दयावंत एक दंत दयावंत फिर चार भुजाधारी इस बार यहां से आएगा चार्वी धारी में देखें यहां से मा से आएगा मातीम है यह मातीम रहे इस तरज है चार भूजा धारी चार बुजा धारी मामा पापा मागा या मातीर उसे दो बार मागा चार बुजा चार में तो दो बार मागा चार फिर बुजा में दो बार पाई बुजा फिर धारी में मागा माग धारी दूपार देखें चार बुजा धारी चार बुजा धारी फिर माथे सिंदूर सोहे मूँ से की सवारी सेम लायन देखें की से सागा माग पापा पा पा जो भी हमने लायन प्ले की ती स्टीक वैसे सागा माग पा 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 माथे सिंदूर सोहे फिर मूँ से की सवारी निचे है इस तरह से यह लाइन भी आपकी complete होता ही है ठीक है तो उसके बाद में फिर पान चड़े फूल चड़े और चड़े मेवा मुदक का भोगलागे संत करे सेवा तो यह जो आपने पहले जो लाइन बजाएती ठीक उसी तरह से आएगी देखिए एक बार देख लीजिए इस तरह से यह चलते रहेंगे आपने चाहर लाइने सीख ली तो समझे लीजिए आपका यह गणेश वंदना गणेश जी की आरती complete हो गई है ठीक है आपको वीडियो कैसा लगा आप ज़रू बताइएगा और धीरे धीरे दो तिन बार आप प्रक्टेस करेंगे तो आप ज़रू सीख जाएगे अगले वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार